हेलो एवरीवन, Jharkhand LIVE के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का यहाँ पर स्वागत है। तो हम यहाँ इस वीडियो में बात करने वाले हैं रांची यूनिवर्सिटी द्वारा जो काउंसलिंग किया जा रहा है बीएड के लिए, उसमें बहुत सारा डाउट्स निकल कर आ रहा है। तो हम यहाँ इस सेशन में डाउट्स सेशन रखे हुए हैं और यहाँ पर हम जितने सारे डाउट्स हैं आप लोगों के, आ, मैं कोशिश करूँगा कि आपके डाउट्स जो है वो क्लियर हो जाए, ठीक है। तो अगर आप Jharkhand LIVE चैनल में अगर नए हैं, सबसे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स होगा तो आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। हम यहां पर Jharkhand से जुड़े हुए जो भी लेटेस्ट अपडेट्स होते हैं वो हम यहां पर लेकर आते हैं, तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और चलिए देखते हैं कि आपके क्या क्या डाउट्स हैं जो हम आप कमेंट बॉक्स में आप यहाँ पर डाउट पूछ रहे थे, मैं उसी को आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। और ये सारे लोगों को कब हो सकता है कि डाउट्स जो है वो क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहला डाउट्स जो था वो इनकम नहीं बना है, ठीक है सर, इनकम नहीं बना है या फिर बोलिए कि पुराना है, ठीक है। तो आपके पास जो भी इनकम है पुराना है आपके पास तो पुराना वाला डाल दीजिए, क्योंकि आपके पास नया जो है बनाने का टाइम आपके पास बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो काउंसलिंग का डेट जो है बहुत जल्दी ख़त्म होने वाला है अपलोड करने का टाइम। तो आपके पास जो भी है कितना अमाउंट का है, ठीक है, वो भी आपका मायने नहीं रखता अभी। आपके पास जो भी है वो भी डाल दीजिए, जो भी है पुराना है, नया है, नहीं बना है, नहीं बना है तो उसके बाद अलग है, आप वो अप्लाई किए हैं या नहीं किए हैं, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको रेडी करके रखनी चाहिए थी। तो अगर आपके पास इनकम पुराना है या फिर नया है, जो भी है या कितना का भी है, आप उसको अपलोड कर दीजिए, ठीक है। जनरल वाले लोगों को नहीं करना है, ठीक है, जनरल वाले लोगों को नहीं करना है। S S C S T और B C one B C two में जो आते हैं उनको यहाँ पर अपलोड करना है और ये मैंडेटरी है, ठीक है। आपको ऐसा नहीं कि इसको छोड़ देना है, छोड़ दीजिएगा तब का फिर वहाँ प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है। तो इनकम आपके पास जो भी है, पुराना नया जो भी है, आप उसको अपलोड कर दीजिए, ठीक है। और नहीं बनाया तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है। तो चलिए अब अगला डाउट जो आपका था, सर पेमेंट हो गया पर अपलोड करने का ऑप्शन जो है वो नहीं दिखा रहा है, ठीक है। तो आपका सेकेंड डाउट जो यही था, सब लोग कमेंट बॉक्स में पूछ रहे थे कि सर पेमेंट हो गया है पर अपलोड का ऑप्शन नहीं दिखा रहा है, ठीक है। आपका पेमेंट जो है वो कट गया, पैसा कट गया है, तो आप थोड़ा देर वेट करिए। आपका प्रोसेस हो सकता है कि जो ये ऑनलाइन है तो इसमें प्रोसेस होने में हो सकता है कि अपडेट होने में कंप्यूटर में टाइम लगता हो। आप थोड़ा देर बाद फिर लॉगिन करने का प्रयास करिए, ठीक है, कुछ देर बाद तो आपका हो सकता है कि फिर से वहाँ ऑप्शन आ जाए, ठीक है। या फिर अगर आप किसी कैंडिडेट्स का पेमेंट नहीं हो पाया है, ठीक है, पेमेंट नहीं हो पाया है, फेल हो गया है, तो आप दोबारा कोशिश करिए, ठीक है, आपका पेमेंट हो जाएगा। उसके बाद आप डॉक्यूमेंट्स जो है वो अपलोड कर दीजिए, ठीक है। तो पेमेंट हो जाने पर भी आपको क्या करना है, फिर उसका रिसिप्ट ले लेना है आपका, वहाँ पर पेमेंट वाला भी रिसिप्ट ले लीजिएगा, ठीक है, वो वहाँ पर मांगा जा रहा है। तो आप वहाँ पर डॉक्यूमेंट्स में जब मांगा जा रहा है तो उसमें भी पेमेंट रिसिप्ट मांगा जा रहा है, तो आप प्रिंट कर लीजिएगा उसको, ठीक है, और सारा डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर लीजिएगा, ठीक है। तो आप पेमेंट आपका कट गया तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आप थोड़ा देर बाद फिर से लॉगिन करिएगा, आपका ऑप्शन जो है वो फिर से आ जाएगा, ठीक है। तीसरा डाउट जो है वो कौन सा कॉलेज चूज करें, ठीक है।
तो मैंने उसके लिए कुछ पैरामीटर तय किए हैं, तो आप उसको यहाँ पर अगर अच्छा लगे तो ठीक है, और नहीं तो आप अपने हिसाब से भी देख सकते हैं कि पहला देखिए कि आप यहाँ पर सीट जो है वो नंबर ऑफ़ सीट्स कितना है, ठीक है, सीटों की संख्या कितनी है, क्योंकि अल्टीमेटली जो है आपको एडमिशन ही लेना है वहाँ पर। तो पहले आप सीटों की देखिए कि आप किस कैटेगरी में अप्लाई किए हैं, एससी में किए हैं, एसटी में किए हैं, OBC, BC one, BC two में, तो आप वहाँ पर देखिए और सीटों की संख्या जो है वो कितना है। तो जिसमें सीटों की संख्या ज़्यादा है पहले आप वहाँ अप्लाई करिए, ठीक है। मैक्सिमम कॉलेज में जो है वो लगभग एक ही सब में हंड्रेड हंड्रेड सीट करके थे। हम लोग पिछले वीडियो में बात कर चुके हैं कि किस कॉलेज में जो है वो कितनी सीटें अवेलेबल है, ठीक है। तो आप सीटों के हिसाब से आप वहाँ पर कॉलेज को चूज कर सकते हैं। दूसरा है फ़ीस, ठीक है, बहुत बड़ा फैक्टर होता है ये फ़ी कि क्या आप कितना फ़ी जो है पेमेंट करने में सक्षम है। बहुत सारे लोग जो है वो मिडिल क्लास से हैं, लोअर क्लास से हैं, तो वो उनको समस्या आ जाती है फ़ी पेमेंट करने में। तो आप वहाँ पर फ़ी भी पता कर लीजिए उस कॉलेज का। तो हम पिछले वीडियो में बात कर चुके थे कि किस कुछ कॉलेजों के फ़ी जो है वो कितने हैं, वो आप जितना मुझे जानकारी मिल पाई थी, ठीक है, क्योंकि सारे कॉलेज के वेबसाइट में फ़ी जो है वो शो नहीं कर रहा था, तो मैंने जितना मोस्ट पॉसिबल हुआ आपको बताने की कोशिश किया, ठीक है। तो आप कॉलेज का फ़ी भी देख लीजिए, क्योंकि आपका फ़ी जो है वो अल्टीमेटली आपका वहाँ पर आ, रोल प्ले करता है आपके एडमिशन में, ठीक है। तो आप फ़ी भी देख लीजिए कि उसका फ़ी कितना है, ठीक है। और उसके बाद थर्ड ऑप्शन जो आपका चूज करना चाहिए, लोकेलिटी, आपके घर से कितना दूर है, क्या बहुत ज़्यादा दूर है, वहाँ रहने का खर्च होगा, बहुत सारी समस्याएं होंगी, तो आप लोकेलिटी भी देखिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप एक कोने में है झारखंड के और दूसरे कोने में चले जाइए, ऐसा एडमिशन नहीं लेना। आप लोकेलिटी देखिए, आपके नज़दीक कहाँ पे है, आपके लिए रहने की सुविधा कहाँ हो सकती है आसानी से, ठीक है, क्योंकि अल्टीमेटली आपको डेली क्लासेस करने हैं। उसके बाद कॉलेज का चौथा नंबर पॉइंट देखिए, इंफ्रास्ट्रक्चर देख लीजिए उसका, ठीक है, कि वहाँ पर कॉलेज की पढ़ाई होती है या नहीं होती है, ठीक है, या फिर उसके कॉलेज का पास्ट में उसका हिस्ट्री कैसा है उसका देखिए कि पिछले साल कितने कैंडिडेट्स ट्रेनिंग लिए, फिर कितने कैंडिडेट्स जो है वो प्लेसमेंट अभी तक जॉब में है, इस तरह की आप चीज़ें देख सकते हैं। उसमें पढ़ाई का लेवल का स्टैंडर्ड का उसमें आप जांच कर सकते हैं, ठीक है। और एक चीज़ है यहाँ पर बताना चाहूँगा मैं कि आप जब चॉइस फिलिंग कर रहे होंगे तो कॉलेज वहाँ पर आप डिलीट भी कर सकते हैं किसी कॉलेज को और ऐड भी कर सकते हैं, ठीक है, या ऊपर नीचे भी कर सकते हैं। किसी कॉलेज को ऊपर करना है तो ऊपर प्रेफरेंस डाल दीजिए और किसी पे कॉलेज को नीचे करना है तो आप नीचे का प्रेफरेंस भी डाल दीजिए, ठीक है। मैंने वीडियो में बताया था पहले ही, ठीक है। और चलिए अगले डाउट्स में चलते हैं। चौथा नंबर डाउट्स सभी लोगों का था कि किस कॉलेज की कितनी फ़ीस है। तो कॉलेज की फ़ीस के बारे में हम पिछले वीडियो में बात कर चुके हैं, आप उसको वहाँ पर देख सकते हैं, हमारे चैनल में वो वीडियो अवेलेबल है, ठीक है। तो आप वहाँ पर कुछ कॉलेजों की फ़ी के बारे में हम बात कर चुके हैं, बाकी कॉलेजों की अगर फ़ी अगर पता चलती है तो मैं फिर से आपके सामने लेकर आऊँगा।
ठीक है। और अगले डाउट्स में चलते हैं पाँचवें नंबर में, चॉइस लॉक होने के बाद क्या एडिट का ऑप्शन है या नहीं है, ठीक है। तो चॉइस जब आप एक बार लॉक कर देते हैं, ठीक है, तो आप फिर से लॉगिन कर सकते हैं, इसमें कोई बड़ा प्रॉब्लम बड़ी बात नहीं है। आप फिर से वहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं वहाँ पर, ठीक है। एडिट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। आप कौन सा कॉलेज, फिर कोई कॉलेज आप ऐड करना चाहते हैं तो ऐड भी कर सकते हैं, या फिर डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका एडिट का ऑप्शन मिलता है। अगले डाउट्स में चलते हैं। क्वेश्चन कैंडिडेट्स का था, हार्ड कॉपी सेंड करना है क्या? तो कुछ लोग पूछ रहे थे कि हार्ड कॉपी जो है वो सेंड करना है क्या? तो आपको हार्ड कॉपी बिल्कुल भी सेंड नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको हार्ड कॉपी बिल्कुल भी सेंड नहीं करना है और आपको सिर्फ प्रिंट करके आपको वहाँ पर जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया है, जो भी फॉर्म भरे हैं, प्रिंट करने का ऑप्शन जो आ रहा है वहाँ पर आपको प्रिंट करके अपने पास रख लेना है, ठीक है, अपने पास रख लेना है। और जब आप एडमिशन के लिए जाइएगा तो वहाँ पर आपको वो डिमांड आपके किए जा रही है, तो वहाँ पर आपको प्रेजेंट करना है सिर्फ। वहाँ पर जिस कॉलेज में आप एडमिशन लेने जाइएगा तो वहाँ पर आपको प्रेजेंट करना है, ठीक है। तो हार्ड कॉपी जो है वो सेंड नहीं करना है, अपने पास रखना है। उसके बाद कौन सा डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, ठीक है, कौन कौन सा, तो देख लीजिए पासपोर्ट साइज फ़ोटो एक आपको अपलोड करना है, ठीक है। तो ये मैंडेटरी है, आपको कंफर्म है, इसको करना ही करना है। ये जितने सारे चीज़ें मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ वो आपको करना ही करना है। रेसिडेंशियल आपको अपलोड करना ही करना है, ठीक है। आपको नया हो पुराना हो जो भी है अब आपके पास, आपको अपलोड करना है। फिर लास्ट पासिंग मार्कशीट करना है आपको, ठीक है। और कास्ट जो है वो आपके पास S C S T B C one B C two का है, जितना पुराना है नया है जो है आपको अपलोड करना है, क्योंकि आपके पास समय नहीं है नया बनाने के लिए, ठीक है। फिर इनकम जो है वो भी आपको अपलोड करना ही करना है, पुराना हो नया हो जो भी है, ठीक है। आप नहीं करेंगे तो हो सकता है कुछ प्रॉब्लम हो, आपका रिजेक्ट भी हो सकता है। अब ये मैं नहीं कर सकता, वो बोर्ड जो है वो डिसाइड ले सकती है, ठीक है। तो ये सब सारी चीज़ें जो passport size photo, residential, last passing marksheet, ठीक है, आप जहाँ से भी पास किए हैं, ठीक है, कास्ट सर्टिफिकेट और इनकम सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर अपलोड करना है। और ये सारे जो है वो जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए और 100 के बी के अंदर होना चाहिए, ठीक है। फ़ोटो जेपीजी जिसे फ़ोटो कैमरा से लेते हैं उस फॉर्मेट में होना चाहिए, पीडीएफ फाइल में नहीं, ठीक है। और वो 100 के बी के अंदर होना चाहिए, तो आपका वहाँ पर सक्सेसफुल हो जाएगा, ठीक है। तो ये रहे हमारे कुछ आपके डाउट्स जो थे, ठीक है, आपके डाउट्स थे, और उम्मीद करता हूँ कि आपके डाउट्स जो है वो क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। तो अगर फिर भी कुछ डाउट रहता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए लिखिए, ठीक है। मैं फिर से बताने की कोशिश करूँगा आपको, अगर कुछ डाउट रहता है तो, नया कुछ डाउट निकल कर आता है तो, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आया तो आप लाइक करिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए और अधिक से अधिक वीडियो को शेयर कर दीजिए।